हे गाइस, देखिए आज कल के डेट में अगर आप देखोगे तो जितने भी टेक्नोलॉजी वाले स्टॉक है ना, केवल वही दौड़ रहे हैं। और बात है भाई आजकल के डेट में अगर आप देखना चाहते हो तो गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा पैसा खर्च किया है रेलवे पे, जहाँ मेट्रो आने वाला है, एविएशन पे, जहाँ ट्रांसपोर्ट आने वाला है। भाई अगर आप पोर्ट करना चाहते हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, तो वहाँ पर भी सारी जगह पे टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा राज कर रहा है। या फाइव जी हो या किसी तरीके से मान लेते हैं कि भाई ई व्हीकल्स हो, हर जगह केवल टेक्नोलॉजी है। तो जिस तरीके से टेक्नोलॉजी की दुनिया में Dixon टेक्नोलॉजी एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर बन के उभर चुका है और आगे भी उभरने वाला है, इसी तरीके से एक छोटा सा स्टॉक मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने बोला कि भाई ये तो कुछ ज़्यादा महंगा हो जा रहा और लगभग हाई पे भी है, तो ये स्टॉक की जगह अगर कुछ और मिले तो ज़्यादा बेटर होगा। तो मैंने सोचा एक छोटा सा स्टॉक जो लगभग 74 या 5 रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा है, कल सुबह होते ही क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है, पहला क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है, प्लस में आपको डिविडेंड भी देने वाली है। अब समझने की कोशिश करेंगे, दो कंपनी देखिए डिविडेंड के लिए एक कौन देगा डिविडेंड, जिसको प्रॉफिट हुआ क्वार्टर फोर के रिजल्ट में प्रॉफिट होगा तभी तो डिविडेंड देगा ना। भाई ऑलरेडी आप लॉस में हो, ऊपर से डिविडेंड दोगे, आपके पास कैश फ्लो भी तो होना चाहिए ना। जब लॉस में होता है इंसान तो क्या सबको मिठाई बांटता है, क्या नहीं बांटता है? तो उसी तरीके से डिविडेंड कंपनी क्यों देने वाली है, क्योंकि कंपनी को प्रॉफिट हो सकता है करके। तो ये कंपनी काम क्या करती है, सबसे पहले तो ये आपको पता होना चाहिए भाई कंपनी काम क्या करती है। तो manufacture of other electrical equipment बनाती है। अब देखो मदरसन सुमी, आप सोच लो मदरसन सुमी इतनी बड़ी कंपनी है जिसने लाखों परसेंट का मुनाफा निकाल के दिया, वो क्या करती है, तो वो क्या करती है, ऑटो कंपोनेंट बनाती है। वो ऑटो बनाती है क्या मदरसन सुमी? नहीं बनाती, वो ऑटो कंपोनेंट बनाती है। उसी तरीके से ये क्या करती है कि जितने इलेक्ट्रिक है उसके मान लीजिए कि ये जो है पार्ट्स वगैरह बना लेती है, सही है, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स वगैरह बना लेती है। अब ये जो 75 रुपीज़ के आजकल के डेट में ये शेयर देखने को मिल रहा है, लोगों ने बड़ा डिलीवरी उठाया है। लगभग फरवरी में 2021 के फरवरी में एक के बदले 5 शेयर इसने दिया था, शायद मुझे सही तरीके से याद नहीं है, लेकिन स्प्लिट हुआ था, सोचो। और लगभग स्टॉक ने भी बहुत बड़ा मुनाफा दिया, स्प्लिट होने के बावजूद भी स्टॉक लगभग 50 से 60% भाग चुका है। अब उन लोगों का भाग देखो भाई जिन्होंने पहले से खरीद के रखा होगा, स्प्लिट का भी बेनिफिट, स्टॉक भाग रहा है उसका भी बेनिफिट, डिविडेंड मिल रहा है उसका भी बेनिफिट। अब हम चेक करेंगे कि भाई क्या क्या काम कंपनी कर लेती है यहाँ पर। तो सबसे पहले देख लेते हैं भाई, अभी इंडियन रेलवे के ऊपर ध्यान देते हैं, सही है, इंडियन रेलवे। तो सरकार ने बहुत बड़ा पैसा जो है खर्च किया है इस बार इंडियन रेलवे के ऊपर। और भाई इस बार तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ रेलवे जो है वो पूरी तरीके से चेंज ही होने वाला है। ये सेल को मतलब बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है, जो रेल के पटरी है, जो लाइन है उसको बनाने के लिए, उसके वजह से इस बार जो रेलवे ने है काफ़ी बड़ा मुनाफा कर दिखाया है। और मेट्रो भी देखोगे तो आजकल के डेट में अगर आप मेट्रो भी देखना चाहते हो तो नितिन गडकरी जी हर जगह जो है मेट्रो के लिए भी ये अनाउंसमेंट आ रहा है। भाई देखो बड़े बड़े जो सिटी होते हैं वहाँ पर मेट्रो होना कंफर्मेशन है कि नहीं, कंफर्म है कि नहीं, होना ही है भाई, सही है। अगर आप कहीं तरीके से पोर्ट करना चाहते हो, अडानी क्या करता है, अडानी पोर्ट वो भी करता है भाई, इंपोर्ट इंपोर्ट करते तो आप, आपको चाहिए कि नहीं चाहिए, चाहिए भाई। इलेक्ट यहाँ देख सकते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर अगर आप डिस्कस करें तो ये कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर भी काम करती है, जो कि एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और ये सारे चीज़ देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ ऑल इन वन आपको देखने को मिला। देखो भाई पूरे भारत में ऐसी कंपनी आपको देखने को नहीं मिलेगी जो सारा काम करती है। सोचो ट्रेन एक देखो रेलवे, अब मैं आप बार बार बोलोगे भाई आप रेलवे के ऊपर क्यों के और रेलवे के ऊपर क्यों फोकस करो? भाई रेलवे समझो ना, रेलवे पूरे भारत में है, भारत इतना बड़ा है, अगर इसको मान लेते हैं दो चार राज्य में ही केवल अगर कॉन्टैक्ट मिल जाता है तो कितना बड़ा बेनिफिट इसको देखने को मिल जाएगा। एक किल-, एक किलोमीटर अगर आप ये रेलवे लाइन लगाते हो तो लगभग आपको नॉर्मल रेलवे लाइन लगाने का एक करोड़ का ये होता है, ये खर्चा पड़ता है। अगर आप थोड़ा स्पेशल लगा रहे हो तो चार से पाँच करोड़ लग सकता है केवल एक किलोमीटर। अगर चार पाँच राज्य के अगर मिल जाते हैं तो सोचो कितना बड़ा इनको बेनिफिट देखने को मिल जाएगा। तो सीधा सीधा हम मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के ऊपर ही चले जाते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के ऊपर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर रे-, इंडियन रेलवे ने बताया कि देख सकते हैं freight made highest ever loading of 114.8 metric ton यहाँ पर आपको बताया गया, जिसके ये मई में आपको बताया गया, जिसकी वजह से यहाँ पर जो है बहुत बड़ा पैसा आया है भारत में। कितना इन्होंने कमाया तो लगभग देख लीजिएगा, तो वन यहाँ पर आपको बताया जा रहा है बहुत बड़ा अमाउंट है, देखो वन थाउजेंड से भी ज़्यादा है ये, मेरा कहने का मतलब है लगभग टेन थाउजेंड से भी ज़्यादा है। तो देख सकते हैं इलेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास है। ये जो भी नंबर्स होते हैं ये करोड़ में होते हैं भाई, इतना याद रखिएगा। तो ये जो भी नंबर्स होते हैं इलेवन थाउजेंड करोड़ सिक्स हंड्रेड से भी ज़्यादा, सोचो इतना बड़ा बड़ा। और ये किसने बताया तो भाई देख सकते हैं मिनिस्ट्री ने बताया, तो लगभग किसने केवल पाँच दिन पहले बताया। अब बताओ कि रेलवे में जितने भी कंपनी काम कर रहे हैं उनको बेनिफिट होगा या नहीं होगा? पक्का होगा भाई देखने को। ऊपर से देख लेते हैं नितिन गडकरी जी, यहाँ पर अगर आप नितिन गडकरी जी देखने चाहते हैं तो India India to become the number one electric market आपको बताया जा रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो मार्केट है वो नंबर वन बनने वाला है पूरे वर्ल्ड में। भाई सोचो अमेरिका या चाइना, ये सबसे बड़ा बनने वाला है। नितिन गडकरी जी ने खुद ही कहा है, ये बहुत बड़ी खबर है। लिथियम आयन के लिए भी बहुत बड़ा काम किया जा रहा है। ये किसको डायरेक्ट फोकस किया जा रहा है? अब देखो फोकस किसको किया जा रहा है, ये तो हाईलाइट ही किया गया भाई, आप समझ सकते हो, हाईलाइट करके ही आपको बताया जा रहा है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर। तो आपने सीधा सीधा तो देख लिया कि रेलवे को कितना बड़ा बेनिफिट हो रहा है और इलेक्ट्रिक व्हीकल को कितना बड़ा बेनिफिट हो रहा है। अडानी पोर्ट के बारे में तो समझाने की जरूरत ही नहीं है, और मेट्रो धीरे धीरे डेवलप हो रहा है भाई। ये सारी चीज़ें के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए। और अगर आप देखोगे तो ये चार्जिंग स्टेशन को भी ऊपर काम कर रहा है, जैसे कि टाटा, और टाटा के साथ इतने पार्टनरशिप भी कर रखा है, और टाटा ने खुद ही जो है यहाँ पर जो है ऑर्डर भी दिया है इस कंपनी को। यहाँ पर देख सकते हैं developing electric charges across range आपको बताया गया। तो ये चार्ज आप कर सकते हो, ये सारी चीज़ें, ये देखिए इलेक्ट्रिक चार्जेस वगैरह ये बना रहा है, ये देखिए ये से आप चार्ज कर सकते हो, देख सकते हो, ये आपको बताया जा रहा है। तो ये चार्जिंग स्टेशन के लिए ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये देखो जो इलेक्ट्रिक आप लोग भाई उसको चार्ज भी तो करना है ना, तो ये सारी चीज़ों में ये कंपनी इन्वॉल्व है भाई। पूरा देखना चाहते हो तो ये बहुत बड़ी कंपनी है, लेकिन इतना बोलूँगा ये कंपनी आते आते ही धीरे धीरे बड़ा काम कर रही है, जहाँ से हर चीज़ टेक्नोलॉजी की दुनिया में अपना जो है पाँव पसारना चाहती है। अब मुझे नहीं लगता कि आपको कंपनी का नाम बताने का जरूरत है, क्योंकि कंपनी का नाम यहाँ पर आपको दिख गया होगा, देख सकते हैं कंपनी का नाम आपको यहाँ पर दिख गया। तो यही कंपनी है जो लगभग आपको सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास देखने को मिला, बहुत गजब है। और यहाँ पर इसने कभी लॉस भी नहीं दिया लोगों को, देख लो लंबे समय में किसी को भी लॉस नहीं दिया भाई, देख लो किसी को भी आज तक इसने लॉस नहीं दिया। हालांकि एक के बदले इसने पाँच शेयर भी दिया है, सोचो स्प्लिट भी हुआ है।
अब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आपको पता चल जाएगा इस कंपनी का जो मार्केट कैप है लगभग हज़ार करोड़ के आसपास है। हज़ार करोड़ के आसपास मार्केट कैप है और कंपनी अभी लगभग ग्रोथ हो रही है, ग्रोथ हुई नहीं है भाई, इतना जान लो, ग्रोथ हुई नहीं है। यहाँ पर देखो तो आपको बताया जा रहा है कंपनी का पूरा नाम जो कि इंडिया में है। देखो आप सब चीज़ जो है ना वो मेक इन इंडिया ही होने वाला, मतलब मेड इन इंडिया, सब कुछ जो है इंडिया में ही बनेगा भाई, सब कुछ इंडिया में ही बनेगा। अब ये कंपनी का देख लीजिए फाइनेंशियल रिजल्ट है जो कि अच्छी बात है, और साथ में डिविडेंड है, देख लो डिविडेंड भी देने वाला है भाई। इससे अच्छे और, और भी है, अदर बिजनेस एक्टिविटी है, हालांकि वो, वो भी आपको पता चल जाएगा। तो मतलब यहाँ पर देख लीजिए आपको डेट भी बताया जा रहा seven June two thousand twenty one, कल सुबह होते होते ही कंपनी का रिजल्ट आ जाएगा। कंपनी का रिजल्ट शानदार हुआ तो भाई डिलीवरी नहीं बचेगा। यहाँ पर देख लीजिए पहले ही लोग जो है बहुत बड़ा बड़ा माल उठा के रख लेंगे अपने पास। बस प्रॉब्लम क्या है ना कि सभी कंपनी चल चुकी है, जैसे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रहे हैं अभी, इलेक्ट्रिक का जो, जो चार्जिंग स्टेशन है बना रही है कंपनी। अब ये जितने भी बड़े-बड़े कंपनी है, अगर मैं और भी बहुत सारे बताऊं तो सारी कंपनी चल चुके हैं। इसके जितने भी पेयर कंपैरिजन है वो सभी कंपनियों ने बहुत बड़ा-बड़ा मुनाफा दिया और ये कंपनी अभी तक चला नहीं है। प्रॉब्लम यही है कि जो कंपनी नहीं चलता है ना, हम उस पर फोकस ही नहीं करते हैं। देखो भाई, अगर आपको याद रखिएगा कि बहुत कंपनी ऐसी है जो थोड़ा लेट से चलती है, लेकिन चलता है तो बहुत बड़ा मुनाफा निकाल के देता है भविष्य में। तो ये सारी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर ये कंपनी के बारे में आपको नहीं पता तो मैं आपको बोलूँगा आपको थोड़ा बहुत तो पता होना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से गवर्नमेंट आजकल के डेट में अनाउंसमेंट पे अनाउंसमेंट किए जा रही भाई पूरी दुनिया के लिए, फाइव जी से लेके इलेक्ट्रिक व्हीकल से लेके पावर स्टेशन से लेके चार्जिंग स्टेशन से लेके सभी चीज़ के ऊपर अनाउंसमेंट की जा रही है भाई। तो और कार के मैन्युफैक्चरिंग में मैं आपको बताऊँ तो टेस्ला भी हमारे इंडिया में कूद पड़ा है, सभी लोग आ चुके हैं। तो मैं आपको बोलूँगा ये बहुत बड़ा ओशन मार्केट है जहां पर हमें ध्यान देना चाहिए। यहां पर ही कुछ कुछ ऐसे स्टॉक हैं जो लगभग आपको आयशा मोटर जैसे मुनाफा निकाल के देंगे। नेक्स्ट आयशा मोटर जैसे, जैसे कि आयशा मोटर दस रुपये से कहाँ जा चुका था तो लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड जा चुका था। मदरसन सुमी कहाँ से कहाँ जा चुका था तो लगभग जीरो पॉइंट बारह पैसे से कहाँ जा चुका था तो लगभग वो भी तीन सौ रुपये तक जा चुका था। तो ये सारे स्टॉक जो है लाखों में मुनाफा निकाल के दे रहे हैं। तो जो चल चुके हैं चल चुके हैं, अच्छी बात है, लेकिन जो नहीं चले हैं उनके ऊपर भी फोकस करना चाहिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट वगैरह एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो। नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपको देखने को मिल रहा है। मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी देखने को मिले, जैसे कि Angel, N S C, B S C, mutual fund कुछ भी यहाँ पर खरीद सकते हो, सब कुछ, कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पर लगभग जो डीमेट अकाउंट होता है फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। और यहाँ पर थोड़ा बहुत आपको हेल्प भी किया जाता है, जो नए लोग होते हैं उनको नहीं पता होता तो यहाँ पर आपको वॉच लिस्ट वगैरह बना के बताया जाता है। सही है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और कुछ भी करने से पहले, बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर कंसल्ट करें और खुद का भी रिसर्च जरूर करें।